सोयाबीन के भाव में कब आएगा सुधार? किसान और व्यापारी सभी की यही जिज्ञासा है कि सोयाबीन के भाव में कब सुधार आएगा। इसको लेकर अब गेंद पूरी तरह से सरकार के पाले में है। अब सोयाबीन की तेजी सरकारी खरीद पर निर्भर करेगी, जबकि ऐसी संभावनाएं बहुत कम है कि सरकार MSP पर खरीदी शुरू करे। जानकारों की माने तो किसानों को MSP की खरीदी में यह भी नियम बना देना चाहिए कि पूरे सीजन में जब भी सोयाबीन या किसी भी कृषि जिन्स के भाव MSP से नीचे जाएंगे, तब संबंधित एजेंसी को खरीदी हेतु मंडियों में उतरना होगा। यही शर्त किसानों को घाटे से बचा सकती है। सिर्फ सीजन के पहले तीन चार महीने खरीदी से किसानों को ज़्यादा लाभ नहीं होता है। देश में सोयाबीन की फसल पिछले साल से कम उतरने के बावजूद मंदी की मार पड़ रही है। ऐसे में बाजार जानकार मानकर चल रहे हैं कि जो विदेशी बाजारों का सिनेरियो है, उसका असर भारतीय बाजारों पर आता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसके चलते विदेशी बाजारों में ज़बरदस्त गिरावट आई है और उसका असर भारतीय बाजारों पर भी देखने को मिला है। ऐसे में बाजार जानकारों का कहना है कि फिलहाल सोयाबीन की कीमतों में तेजी के आसार कम है। Bureau report, market times TV.